ब्रेक के बाद फिर एक बार हम PRAFUL VISHWAKARMA जी से बात करेंगे। अगली पड़ाव की ओर हम बढ़ते हैं। नगर निगम में बहुत से सुविधाएं अब मिलने लगी हैं। लोग मुख्य कारण जो है उसमें पानी, बिजली, सब चीज़ को लेके लोग आस लगाए बैठे रहते हैं। क्या होना चाहिए नगर निगम के लिए और आम पब्लिक की जागरूकता के लिए?
देखिए, नगर निगम का मूल दायित्व होता है, उनकी प्रमुख जिम्मेदारी होती है कि लोगों को शुद्ध पेयजल उपलब्ध हो, उनके घर के आसपास नालियों की, सड़कों की अच्छी सफाई हो, सड़कों में पर्याप्त रोशनी हो और चलने के लिए अच्छी सड़कें हों। ये चार सुविधाएं यदि मूलभूत सुविधाएं हैं, इन सुविधाओं को जनता तक यदि पहुंचा दे जाए तो जनता नगर निगम की तारीफ करती है। और यदि उनको तक शुद्ध पेयजल नहीं पहुंच पाए, उनके घरों के आसपास की नालियां साफ नहीं हो पाए, तो जनता का आक्रोश का सामना भी करना पड़ता है। तो नगर निगम की जो प्रमुख जिम्मेदारियां हैं, जिस उद्देश्य से नगरीय निकाय संस्था बनाई गई है, जहां पे जनप्रतिनिधि चुन करके आते हैं, जहां पर जिसको हम कह सकते हैं तीसरी सरकार के रूप में काम करती है, तीसरी सरकार से जनता यही अपेक्षा करती है कि हमको पीने का शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराएं, हमको अच्छी साफ सुथरी नालियां और सड़कें उपलब्ध कराएं, हमारे लिए अच्छी प्रकाश व्यवस्था उपलब्ध कराएं, चलने के लिए अच्छी सड़कें उपलब्ध कराएं। और यही नगर निगम की मुख्य जिम्मेदारी है। इसके अलावा नगर निगम और भी अनेक काम करता है, जैसे स्कूल का संचालन करता है, कहीं पर हॉस्पिटल खोल के उसको हॉस्पिटल का, आ, का भी संचालन करता है। अनेक दायित्वों को नगर निगम निभाता है, किंतु मूल काम जो मैंने बताया, मूलभूत सुविधा वाली उन सुविधाओं को उपलब्ध कराना नगर निगम की नैतिक जिम्मेदारी है और उसको उपलब्ध कराया जाना चाहिए।
अब धीरे धीरे जैसे हम स्वच्छता की ओर जैसे बढ़ रहे हैं लगातार, अब एक राजधानी के लिए मोर रायपुर का एक स्लोगन आया हुआ है। तो मोर रायपुर को एक लोगों के बीच लाने के लिए आपने भी बहुत सारी पहल की है, किस तरह से उसको आगे बढ़ाया है?
देखिए, मोर रायपुर बोलने से एक भाव उत्पन्न होता है। मोर बोलने से ऐसा लगता है मेरा अपना। तो मोर रायपुर, मोर मकान, मोर जमीन, मोर मकान, ऐसा एक भाव उत्पन्न होता है। और ये भाव को उत्पन्न करने के लिए मोर रायपुर का जो स्लोगन दिया गया है, जो आज काफ़ी चर्चित है, मोर रायपुर स्वच्छ रायपुर, और इससे एक भाव उत्पन्न होता है कि मेरा रायपुर शहर है, ये शहर मेरा अपना शहर है, इसको स्वच्छ रखना हम सबकी जिम्मेदारी बनती है, इसलिए इस तरह का स्लोगन दिया गया।
स्वच्छता की ओर कदम हमने आगे बढ़ा लिया है, ओडीएफ हो चुका है पूरा राजधानी, साथ साथ प्रदेश भी हुआ है। तो किस तरह से आप लोगों के बीच, क्योंकि आपकी जो सामाजिक जो क्रिया है बहुत ज़्यादा सक्रिय है।
देखिए, इसके लिए जनता का हमको सहयोग प्राप्त हुआ, जन भागीदारी सुनिश्चित हुई। जिस प्रकार देश के प्रधानमंत्री मान्यवर नरेंद्र मोदी जी ने लाल किला से जनता से अपेक्षा की थी, स्वच्छता को बहुत छोटी सी बातों को उन्होंने लाल किला से कहा और उनकी बातों को लेकर जनता सामने आई, जन भागीदारी सुनिश्चित हुई। जनता अपने हाथों में झाड़ू लेकर के अपने आसपास की सफाई ली, हर ऑफिसों में वहाँ के बड़े-बड़े साहब लोगों ने स्वयं उतर करके आसपास की सफाई करी। जनता देखते देखते पूरे स्वच्छता एक अभियान में जुट गई, जिसका परिणाम हुआ कि आज रायपुर शहर कुछ स्वच्छता के रूप में देख रहा है। पूरे देश में एक जन जागरूकता अभियान चला है, जिसका कारण है जनता की सहभागिता बनी। आज खुले में शौच मुक्त वातावरण घोषित हो गया है और यही कारण है कि पूरे प्रदेश में शौच मुक्त वातावरण बना है, ओडीएफ फ्री हो गया। ओडीएफ फ्री यदि हुआ है तो हमारे सारे अधिकारी कर्मचारी हमारी जनता के सहयोग के कारण हुआ है। अगर उनका सहयोग नहीं मिलता तो मैं समझता हूँ हमारा ओडीएफ फ्री रायपुर नहीं हो पाता।
दूसरा है कि आप जैसे मोहल्ले में खुद बाहर निकल के लोगों के बीच पहुंचते हैं, आपके घर के सामने लोगों का तांता भी लगा रहता है, तो उनसे आप किस तरह से मिलते हैं और उनके काम को करने का क्या प्रक्रिया आप रखे हुए हैं?
देखिए, सामान्य रूटीन का काम है। मेरा कार्यालय अपने घर में भी एक मैं अपना कार्यालय खोल के रखा हूँ, जिसमें शहर की जनता, वार्ड की जनता, मोहल्ले के लोग, सारे लोग आते हैं, पार्टी के कार्यकर्ता आते हैं और कहीं ना कहीं वो शासन की योजनाओं का लाभ लेने के लिए आते हैं और उनका हक भी है, उनका अधिकार भी है। जिस प्रकार से सामाजिक सुरक्षा पेंशन, विधवा पेंशन योजना, विकलांग पेंशन योजना, वृद्धावस्था पेंशन योजना, परिवार सहायता योजना, श्रद्धांजलि योजना, योजना अपना भागीरथी नल जल योजना, स्वच्छ भारत मिशन के तहत उनके घरों में शौचालय की योजना, ऐसे अनेक योजनाएं, उन योजनाओं की जानकारी मेरे कार्यालय के माध्यम से उनको दी जाती है, उनके आवेदन भी भरे जाते हैं और उनकी योजनाओं का लाभ उन तक पहुंचे, हम सब मिल करके प्रयास भी करते हैं।
तालाब गहरीकरण की भी हम बात करते हैं, जैसे कि तालाब कई राजधानी में एक पहले तालाबों का शहर हुआ करता था, अब धीरे धीरे ये तालाब अब पटता चला जा रहा है, पर उसमें आपकी बहुत जिम्मेदारी होती है कि आप कई जगह खुद जाकर तालाब की गहरीकरण कराना, उसमें पानी की व्यवस्था से लेकर हर चीज़ आप खुद स्वयं देखते हैं।
देखिए, तालाब निश्चित रूप से रायपुर शहर तालाबों का शहर के रूप में हम कह सकते हैं। बहुत सारे तालाब हमारे पड़ गए हैं, जो रजबंधा आपको दिखाई दे रहा है, ऐसे अनेक स्थान हैं जहाँ पर तालाब पड़ गए हैं। किंतु पहली बार यह शासन ने, हमारे मुख्यमंत्री ने स्वयं स्पॉट पर तालाब के पास जा करके उसके गहरीकरण से लेकर के उसके सफाई का काम किया। अभी आप कारी तालाब देख रहे हैं आमापारा के पास में, उसका भी टेंडर लगा है कि जो तालाब को पुनर्जीवित करने का भी काम चल रहा है। और सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइन से भी है कि तालाबों को पाटा नहीं जाना चाहिए, तालाबों को किसी स्थिति पे उसको ख़त्म नहीं करना चाहिए। और आज जो देख रहे हैं कि आज रायपुर शहर में तालाबों को सुंदर बनाया गया, चाहे आप मेरिन तेलीबांधा का जो तालाब देख रहे हैं, जिसको आज मेरीन ड्राइव के रूप में हम सब जानते हैं, कटोरा तालाब को देख रहे हैं, कटोरा तालाब कितना सुंदर बन गया है। ऐसे अनेक तालाब हैं जिसकी सुंदरता आज न केवल रायपुर में बल्कि पूरे प्रदेश के साथ देश में बिखर रही है।
तो पर्यावरण को बचाने के लिए भी पानी की आवश्यकता होती है और जो उसके लिए भी आप पहल किए हुए हैं। तो एक सामाजिक क्षेत्र है और सामाजिक क्षेत्र में और आगे और क्या-क्या आप लोगों के बीच जाकर करते हैं?
देखिए, तालाबों के लिए अवेयरनेस है। धरसीवा के लोग दो दो सौ ढाई ढाई सौ की संख्या में एक वहाँ की संस्था है, वो आकर के नदियों को साफ करते हैं। तो हम लोगों को जन जागरूकता अभियान चलाते हैं। जागरूकता अभियान का मतलब है स्वच्छता से जोड़ना, उनको और भी कई कामों से जोड़ना। आज तालाब यदि स्वच्छ होगा तो हमारा वाटर लेवल हमारा ठीक होगा। ऐसे अनेक जन जागरूकता अभियान हमारे युवा साथी लोग स्वच्छता को लेके किए। हमारे स्कूल के बच्चों लोगों ने, हमने स्कूल के बच्चों के पास भी गए, हर स्कूलों में जा कर के उसकी एक पाठ स्वच्छता की पाठशाला लगाए और परिणाम स्वरूप ये हुआ, जब हम उनसे बातचीत करते थे तो उन बच्चों की तरफ से ऐसे ऐसे प्रश्न आते थे और उनके ऐसे ऐसे उत्तर आते थे कि हम भी अचंभित हो जाते थे। और कहीं ना कहीं इन स्वच्छता अभियान में, स्वच्छ भारत में और स्वच्छ रायपुर में इन बच्चों का भी हाथ में, बच्चे अपने माँ बाप को बताते हैं कि वे कि मम्मी पापा यहाँ पे कचरा नहीं डालना, कचरे को डस्टबिन में ही डालना है। तो उसके पिताजी, उसकी माँ उनसे सीख रहे हैं। तो बच्चों से भी हमको सीखने का अवसर प्राप्त होता है। बहुत से हम स्कूलों में जब जा कर के उनकी पाठशाला लिए और पाठशाला के माध्यम से हम जब उनसे पूछे कि खुले में शौच क्यों नहीं करना चाहिए, तो ऐसे अनेक जानकारी उन बच्चों तक। तो आज बच्चा बच्चा जागरूक हो गया, बच्चा बच्चा स्वच्छता को लेकर के काफ़ी जागरूकता दिखा रहा है और उनके मन में ये बात आ गई है पाठशाला, स्वच्छता की पाठशाला को लेकर के। और आज रायपुर में जो एक कचरों से कचरों से यानी वेस्ट से बेस्ट बनाया गया, जिसकी तारीफ हमारे प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री ने जी ने किया कि रायपुर में कचरा महोत्सव मनाया गया। तो ये युवाओं के लिए कहीं ना कहीं इस तरह से प्रेरणा लेने की बात होती है कि इनसे प्रेरणा लें कि हम कचरों का निष्पादन करने के लिए आज हमारे पास बड़ी समस्या आ रही है कि आज हम कचरा, प्लास्टिक को किस तरह से उसका डिस्पोजल करें। तो ऐसे अनेक समस्याओं का हल हमारे युवा साथी कर सकते हैं। इसलिए हम युवाओं से आग्रह करते हैं कि ऐसे जनहित के काम में, सामाजिक काम में वो आगे आएँ और ये देश युवा है और युवा जिस दिन समाज के कल्याण में सामने आ जाते हैं, निश्चित रूप से समाज का कल्याण भी होता है और राष्ट्र का नवनिर्माण भी होता है।
जैसे आप बताएं कि कचरा महोत्सव का अब राजधानी के लगभग सभी दीवारों पे पेंटिंग का भी किया गया है ताकि लोग जैसे वहाँ जाते जाते थूक देते थे या उनको बचाने के लिए, तो किस तरह से लोगों को प्रेरित कैसे किया जा रहा है?
देखिए, आज आप रायपुर में आप देखते हैं कहीं कहीं जगह जगह में, पहले आप देखते थे उसमें लोग नारे लिख दिया करते थे और नारे लिख करके उसको इस तरह से लिख दिया जाता था कि वो एक शहर की सुंदरता बिगड़ती थी। किंतु आज जनता का जागरूकता है कि उस पर लोग नारे नहीं लिख रहे हैं, उसमें लोग थूक नहीं रहे हैं, बल्कि सामाजिक संस्थाएं सामने आ रही है। हमारी पंचा फूल जैसी संस्था भी सामने आई, जहाँ पर बच्चे हैं, उसमें युवा हैं, उन्होंने स्वयं आकर के अपने पैसे से, अपने सामग्रियों से उन दीवालों में लेखन और पेंटिंग का काम करके उसको भव्य और सुंदर बनाने का काम उन लोगों ने किया है। मैं उनको सलाम करता हूँ। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इस शहर की सुंदरता को देखना चाहते हैं, इस शहर को स्वच्छ रखना चाहते हैं। मैं उनको भी अपनी ओर से प्रणाम करता हूँ।
स्मार्ट रायपुर की बात करें, जैसे हर शहर अब देश में एक स्मार्ट के लिए आगे बढ़ रहा है, रायपुर भी उस दौड़ में शामिल है, तो किस तरह लोगों को आप लेके चल रहे हैं अभी?
देखिए, आज से पंद्रह साल पहले का रायपुर और आज का रायपुर, ज़मीन आसमान का अंतर दिखाई देने लगा है। आज हमारे मेहमान आते हैं, जब रायपुर में आते हैं तो कहते हैं कि पंद्रह साल का जो रायपुर था और आज का रायपुर काफ़ी बदल गया है। और रायपुर की तस्वीर को देखकर आप देखेंगे कि यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर के बहुत बड़े बड़े काम हुए हैं। चाहे अंडरग्राउंड ब्रिज की बात करूँ, चाहे ओवर ब्रिज की बात करूँ, चाहे अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट के मैं मैदान की बात करूँ, चाहे मैं हॉकी मैदान की बात करूँ, चाहे अंतर्राष्ट्रीय स्तर की स्विमिंग पूल की बात करूँ, चाहे ई लाइब्रेरी की बात करूँ, ऐसे बहुत सारे काम हुए हैं। हमारे इंडोर स्टेडियम, आउटडोर स्टेडियम, ऐसे बहुत सारे जो काम हुए हैं, रायपुर को काफ़ी आगे ले जाने वाला काम हुआ। जो रायपुर को जो स्मार्ट सिटी के रूप में जो चीज़ चाहिए यहाँ पर, वो सारी चीज़ें यहाँ पर आज दिखाई देने लगा है। और ऐसे सब कामों से आज खेल के नाम से भी लोग जाने जाने लगे हैं रायपुर को। आज रायपुर में अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर का टूर्नामेंट होने लगा, ये अपने आप में बड़ी बात है। यही हमारा स्मार्ट सिटी, स्मार्ट सिटी में जो भी चीज़ आवश्यकता होनी चाहिए हमारे युवाओं के लिए, जो चीज़ आवश्यकता की चीज़ें संसाधन और इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए वो हर है। हमारे पढ़ने वाले बच्चों के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए वो वो होने जा रहे हैं। हमारे वृद्ध लोगों के लिए, सीनियर सिटीजन लोगों के लिए जो हमारे पास भवन होना चाहिए, सियान सदन के रूप में हमारे पास लोगों के लिए भवन होना चाहिए। बापू की कुटिया भी यहाँ पर देख रहे हैं, बहुत सुंदर यहाँ पर कलेक्टर साहब ने बनाया। तो ऐसे चाहे वो ओपन जिम की बात करें, हमारे युवाओं के लिए जगह जगह हर गार्डनों में हमारे लगभग सौ ओपन जिम बनाए लगाए गए हैं। तो इस तरह से रायपुर शहर स्मार्ट सिटी की ओर लगातार अग्रसर हो रहा है। इन कामों को देख करके ऐसा लगता है कि रायपुर स्मार्ट है।
चलते चलते एक बार और आपसे एक बात कहें कि लोग निगम को प्रति बहुत ज़्यादा आस लगाए बैठे हैं, तो उनको भी कुछ जागरूक होना रहता है, तो क्या संदेश देना चाहेंगे कि लोगों को जागरूक होना और निगम ताकि साथ रहे?
देखिए, निगम से लोगों को आज भी काफ़ी अपेक्षाएं हैं और अपेक्षाएं क्यों ना हो, क्योंकि वहाँ जन्म से लेकर के मरण तक का यदि कुछ भी बीच का भी काम है, अगर बच्चा जन्म लेता है तो जन्म प्रमाण पत्र लेना है तो भी नगर निगम के पास आए। अगर उसका विवाह होता है तो विवाह पंजीयन के लिए भी लोगों को नगर निगम के पास पास आना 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 पड़ता है। यदि उसकी मृत्यु होती है तो भी मृत्यु प्रमाण पत्र लेने के लिए आना पड़ता है। और इस बीच की जितने भी काम हैं, चाहे उसके वृद्धावस्था पेंशन लेने की बात हो तो नगर निगम में आना पड़ता है, चाहे उसको विवाह का कोई राशि लेना है तो भी नगर निगम को पास। तो अनेक काम ऐसे काम हैं जो नगर निगम से उसका वास्ता पड़ा पड़ा पड़ता है और लगातार नगर निगम से उसका संपर्क बना रहता है। बिजली कनेक्शन लेना है, सफाई कराना है, घर में सुलभ शौचालय बनाना है, ऐसे अनेक योजनाएं, सारी योजनाओं का लाभ नगर निगम से लेना पड़ता है। किंतु मैं जनता से अपेक्षा करूँगा कि रायपुर शहर में आज पानी की विकराल समस्या हो रही है। आज जो खुले में टूटी है उन टूटियों को बंद कर देना चाहिए, जो क्योंकि अनावश्यक रूप से बहुत सारा पानी का बहाव हो जा हो जाता है। तो जो खुले में नोटी टोटी देखकर उसमें लगा दें, उसको बंद कर दें, तो मैं समझता हूँ कि जो अनावश्यक का पानी का बहाव होता है वो नहीं होगा। और जो कचरा यंत्र तंत्र लोग डालते हैं उसको कचरा कहीं पर ना डाले। अब तो हमने रायपुर की एक बड़ी, रायपुर नगर निगम ने एक फैसला लिया है कि डोर टू डोर कलेक्शन, अपने आप में ये बड़ी बात है। डोर टू डोर कलेक्शन, आप गीला कचरा को अलग रखें, सूखा कचरा के लिए अलग रखें। उसके लिए हम लोगों ने बाल्टी भी दिया है, दो कलर की बाल्टी दिया है, और उन कचरों को कहीं पर नालियों में ना फेंके। डोर टू डोर कलेक्शन के लिए हमारे पास आदमी आते हैं। आज कंपनी एक का एग्रीमेंट हो गया है, कुछ दिनों बाद वो भी काम बहुत अच्छा चलो। उन कचरे को जहाँ पर उचित माध्यम के माध्यम से वहाँ पर दे, ताकि स्वीपरों को वही काम डबल ना करना पड़ा। तो अगर जनता अवेयरनेस होगी, जनता हमारी साथ देगी, तो निश्चित रूप से हम स्वच्छता में काफ़ी आगे आ जाएंगे, काफ़ी आगे बढ़ जाएंगे। और जहाँ पर गंदे पानी की शिकायत लगातार आती है, उन शिकायतों को भी जनता नगर निगम तक पहुँचाए, ताकि उस गंदे पानी की शिकायत को भी दूर करे। आज पीलिया की जो महामारी के रूप में पीलिया जो जगह जगह फैल रहा है, उसके लिए मैं तो जनता से कहूँगा कि वो पानी को उबाल करके पिएँ। यदि वो पानी को उबाल करके पिएंगे, क्योंकि जान हमारी है, शरीर हमारा है, पानी को उबाल करके पिएंगे तो हमारा ही शरीर स्वच्छ होगा। पानी में क्लोरीन की मात्रा यदि कम लगती है तो उसमें क्लोरीन की टेबलेट डाल के अपने आसपास घर का वातावरण साफ सुथरा रखें, गंदे जगह का खान पान से बचें। इस तरह से हम लोगों के स्वास्थ्य के साथ भी हम लोग जो उसके स्वास्थ्य को ठीक रखने की जो हमारी ये है, हम उनके स्वास्थ्य को ठीक रख सकते हैं।
तो ये थे हमारे साथ PRAFUL VISHWAKARMA जी, जिनके व्यक्तित्व से हम जानकारी भी लिए और साथ ही उन्होंने निगम में खुद सभापति के पद पर आसीन होते हुए लोगों को जागरूक करने की भी बात कही है। अगली कड़ी में किसी और शख्सियत के साथ फिर होगी एक मुलाकात। तब तक के लिए दीजिए मुझे टीम के साथ इजाज़त। नमस्कार।